almosttech में आपका स्वागत है दोस्तों। अगर आपको एक न्यू फ़ोन लेना हो तो दोस्तों उसकी प्राइस क्या होना चाहिए, या दस हज़ार का लेना चाहिए या पंद्रह हज़ार का लेना चाहिए या फिर पच्चीस हज़ार का लेना चाहिए, और आप एक कौन से यूज़र्स हो, मीडियम यूजेस या फिर हार्ड यूजेस, तो इस वीडियो में उसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दें, हमारे यूट्यूब चैनल में आप न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना, वीडियो पे कमेंट भी करना। तो चलिए शुरू करते हैं। बात करते हैं पहले मीडियम यूजर्स की। तो उसके फ़ोन में डिस्प्ले टाइप आईपीएस होना चाहिए और रैम चार जी बी होना चाहिए, सिक्स जी बी रैम होना चाहिए या फिर रोम चौंसठ जी बी या वन ट्वेंटी एट जी बी होना चाहिए। फ्रंट कैमरा सोलह मेगापिक्सल का होना चाहिए, बैक कैमरा बत्तीस मेगापिक्सल का होना चाहिए, बैटरी चार हज़ार एम एच की होना चाहिए, प्रोसेसर बारह नैनोमीटर टेक्नोलॉजी वाला या भी चौदह नैनोमीटर टेक्नोलॉजी वाला होना चाहिए। अब बात करते हैं ये सारी डिटेल्स क्यों होना चाहिए इसके फ़ोन में, क्योंकि एक ये मीडियम मीडियम यूज़र्स है, ये अपने फ़ोन में बहुत कम काम करता है। मत मान लो फेसबुक चला रहा, व्हाट्सअप चला रहा, टेलीग्राम चला रहा, ट्विटर चलाता है, फिर किसी वेबसाइट पे काम कर लेता है, मतलब थोड़ा बहुत ही काम करता है दोस्तों। तो ये यूज़र्स को ये डिटेल्स होना चाहिए। बात करते हैं हार्ड यूज़र्स डिटेल्स वाले को। तो हार्ड यूज़र्स के फ़ोन में क्या-क्या डिटेल्स होना चाहिए दोस्तों, तो उसके फ़ोन में डिस्प्ले सुपर एमोलेड होनी चाहिए दोस्तों, क्योंकि एक उसका फ़ोन पच्चीस हज़ार के आसपास या बीस हज़ार के आसपास होगा तो सुपर एमोलेड डिस्प्ले तो आ ही जाएगी और रैम भी आठ जी बी या बारह जी बी आ ही जाएगी। रोम की बात करें तो वन ट्वेंटी एट जी बी या फिर दो सौ छप्पन जी बी होना चाहिए। फ्रंट कैमरा बत्तीस मेगापिक्सल का भी होना चाहिए, बैक कैमरा चौंसठ मेगापिक्सल का भी होना चाहिए, बैटरी चार हज़ार से लेकर सात हज़ार एम एच तक होना चाहिए और प्रोसेसर सेवन नैनोमीटर टेक्नोलॉजी या फिर एट नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ होना चाहिए। अब हार्ड यूज़र्स के फ़ोन में भी ये सारी डिटेल्स क्यों होना चाहिए, क्योंकि वो एक हेवी यूज़र्स है। हेवी यूज़र्स का मतलब ये है कि वो अपने फ़ोन में ज़्यादा टाइम मतलब व्यस्त रहता है, ज़्यादा टाइम काम करता है उसमें, मतलब बहुत सारी एप्लीकेशन चलाता है, फिर बड़े-बड़े गेम चलाता है दो दो जी बी के, तीन तीन जी बी के। तो उसको उसके फ़ोन को फास्ट रन करने के लिए एक प्रोसेसर अच्छा होना चाहिए और ज़्यादा टाइम मोबाइल चलने के लिए एक बैटरी अच्छी होना चाहिए और स्मूथ चलने के लिए रैम भी होना चाहिए, मतलब ज़्यादा डाटा स्टोर करने के लिए रैम रोम होना चाहिए। कैमरा अगर उसको वीडियो शूट करना है तो कैमरा भी अच्छा होना चाहिए, क्योंकि एक वो क्वालिटी वाला बंदा रहता है, उसको मतलब बहुत से काम रहता है अपने फ़ोन में, बहुत से काम करता है दोस्तों। तो इसीलिए प्रोसेसर का भी यही काम रहता है कि उसके फ़ोन को फास्ट चलाएगा, फटाफट एप्लीकेशन को खोलेगा और मतलब अच्छा परफॉर्म करके देगा, स्मूथ चलाएगा फ़ोन को। तो ये सारे डिटेल्स हार्ड यूजेस के फ़ोन में होना चाहिए। तो वीडियो कैसी लगी, तो इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।